टेस्ट मैच सुना था, वनडे सुना था, फिर T ट्वेंटी सुना, T टेन भी सुना, लेकिन ये हंड्रेड क्या है? हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Welcome to cricket with Zulqarnain. उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो आज की एपिसोड में हम बात करेंगे the hundred. अब ये हंड्रेड क्या है? हंड्रेड का तीसरा सीज़न पिछले दिनों खेला गया। संडे वाले दिन हंड्रेड का फाइनल था। मर्दों का मुकाबला oval invincibles ने जीत लिया, जबकि फ़ीमेल कंपटीशन में southern brave जो है वो फातेह करार पाई। तो इस टूर्नामेंट की बात करने से पहले हम थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं कि ये the hundred है क्या। दोस्तों, the hundred में cricket के तमाम कवानीन अप्लाई होते हैं। जो भी आप समझ लीजिए कि आप T ट्वेंटी cricket खेल रहे हैं, तो T ट्वेंटी cricket में जो भी कवानीन इस्तेमाल होते हैं आप उन सबको जहन में ले आइए, मा सिवाय चंद तब्दीलियों के। वो तब्दीलियाँ क्या हैं? तो उसमें से एक तब्दीली ये है कि मैच का दौरानिया बीस ओवर्स में नहीं होता, बल्कि सौ गेंदों पे, हंड्रेड बॉल्स पे मुश्तमिल होता है। और दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पे ओवर नहीं होते, यहाँ पे पाँच ओवर का एक सेट होता है और एक बॉलर जो है उसके पास बीस गेंदें करवाने की ऑप्शन होती है। अब यहाँ पे एक तब्दीली ये है कि एक बॉलर के पास ये ऑप्शन होती है कि वो लगातार पाँच या दस बॉल्स करवा सकता है। मैच में वो बीस ओवर कराएगा, बीस गेंदें करवाएगा, तो लेकिन वो लगातार पाँच भी करा सकता है और चाहे तो लगातार दस भी करा सकता है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये एक तरह से बॉलिंग टीम के लिए, बॉलिंग कैप्टन के लिए एक एडवांटेज है कि बॉलिंग कैप्टन अगर समझ रहा है कि एक बॉलर को मैंने एक बॉलिंग के लिए भेजा है, उसे मार पड़ रही है, तो उसको बस पाँच गेंदें मुकम्मल करा के हटा ले। और अगर कोई बॉलर अच्छे रिदम में है, उसने पाँच गेंदों पे एक दो रन्स दिए हैं, तो अब कप्तान के पास ये ऑप्शन होगी कि यार ये बॉलर बहुत अच्छे रिदम में है, अच्छी बॉल करा रहा है, इसकी बॉलें नहीं खेली जा रही, तो अंपायर अपना कप्तान जो है उस बॉलर को कह सकता है कि आप प्लीज़ पाँच गेंदें और करवा लीजिए। तो एक ये डिफरेंस है। दूसरी चीज़ ये है कि हंड्रेड के अंदर बैट्समैन की अगर बात करें तो यहाँ पे बैट्समैन अपना सेट मुकम्मल होने के बाद साइड्स चेंज नहीं करते। जिस तरह के cricket में ओवर कंप्लीट होता है तो बैट्समैन बदल जाता है। मतलब मैं बैटिंग कर रहा हूँ, मैंने लास्ट गेंद ब्लॉक कर दी, मिस कर दी, डॉट खेल दी, तो अगर ओवर ख़त्म हुआ तो अब जो है ना दूसरा बैट्समैन आएगा। अगर मतलब मुझे अगला ओवर भी खेलना है तो मुझे आखिरी बॉल पे सिंगल लेना पड़ेगा, सिंगल लेके नॉन स्ट्राइकर पे जाना पड़ेगा, क्योंकि जो नॉन स्ट्राइकर है वो अगले ओवर में स्ट्राइकर बन जाएगा। पर हंड्रेड में ऐसा कोई मजाक नहीं है, ऐसी कोई फॉर्मेलिटी नहीं है, यहाँ पे बैट्समैन साइड चेंज नहीं करते। अलबत्ता जो बॉलिंग का एंड का जो मामला है वो इस तरीके से पिच को बराबर रखने के लिए, बैलेंस रखने के लिए, ताकि दोनों तरफ से गेंदबाजी होती रहे, उसके लिए असूल ये है कि हर दस गेंदों के बाद बॉलर्स की साइडें तब्दील होती रहती हैं। मतलब एक एंड से दस गेंदें करवाई जाएंगी, फिर दूसरे एंड से दस गेंदें करवाई जाएंगी, ताकि पिच का एक बैलेंस जो है वो बरकरार रहे।
तो इसके अलावा इसमें और क्या तब्दीलियाँ हैं? इसमें एज सच कोई तब्दीलियाँ नहीं है। एक पावर प्ले रखा गया है जिसमें सिर्फ दो फील्डर दायरे से बाहर होंगे। पावर प्ले पच्चीस गेंदों का होता है, पच्चीस गेंदों तक सिर्फ दो फील्डर दायरे से बाहर होंगे। और दूसरा इसके अंदर कानून ये रखा गया है कि जब पावर प्ले ख़त्म हो जाएगा तो वजह से फील्डिंग होती है कि मैक्सिमम पाँच फील्डर जो हैं वो दायरे से बाहर जा सकते हैं। इसमें एक तब्दीली ये रखी गई है कि लेग साइड पे पाँच से ज़्यादा फील्डर खड़े नहीं हो सकते। अब cricket में कानून क्या है? cricket में आप सब, हम सब जानते हैं कि एक विकेट कीपर होता है और एक बॉलर होता है, पीछे नौ फील्डर रह जाते हैं। तो उन नौ फील्डर्स के लिए फील्डिंग के कवानीन होते हैं। तो फील्डर के लिए कानून cricket में ये होते हैं कि जो है वो लेग, कोई भी साइड हो, लेग हो या ऑफ हो, वहाँ पे जितने मर्ज़ी फील्डर खड़े कर दो, लेकिन एक साइड पे कम अज़ कम दो फील्डर ज़रूरी हैं। मसलन आप अगर चाहें तो ऑफ साइड पे सात फील्डर खड़े कर दें, लेग पे सिर्फ दो रखें, ये भी आपके लिए ऑप्शन है। आप चाहें तो लेग पे सात कर दें, ऑफ पे दो रखें, ये भी ऑप्शन है। लेकिन यहाँ हंड्रेड के अंदर तब्दीली ये की गई है कि आप लेग साइड पे पाँच से ज़्यादा फील्डर खड़े नहीं कर सकते। पाँच फील्डर की आपकी हद है जिनको आप लेग साइड पे खड़े कर सकते हैं। आपके पास नौ फील्डर की ऑप्शन होगी, चाहे दायरे के अंदर चाहे दायरे से बाहर। ओवरऑल पाँच फील्डर लेग साइड से, पाँच से ज़्यादा फील्डर लेग पे खड़े नहीं हो सकते। दोस्तों, एक और बहुत बड़ी तब्दीली जो कि the hundred में रखी गई है वो है कि बॉलिंग में यहाँ पे नो बॉल करवाने की सूरत में मिलेंगे आपको दो रन्स और मिलेगी फ्री हिट, जिसका आप भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं जो बैट्समैन हैं। तो अब फैंस के लिए ये एक नई चीज़ है, फैंस इसको एंजॉय कर रहे हैं। ताहम इसके ऊपर कुछ फैंस को बहुत से ख़दशात भी हैं, तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं। कुछ एक्स क्रिकेटर्स ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। विराट कोहली ने एक स्टेटमेंट में कहा कि ऐसे फॉर्मेट्स को नित नए जो फॉर्मेट्स ये आए जा रहे हैं इनका कोई चेक एंड बैलेंस होना चाहिए, इन पे नज़र रखनी चाहिए। जी बिल्कुल, मेरा भी अपना यही मानना है कि ऐसे फॉर्मेट्स पे थोड़ा चेक एंड बैलेंस रखना चाहिए, लेकिन इंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए बहुत अच्छी चीज़ है, तो एंटरटेनमेंट है, आप लीजिए एंटरटेनमेंट। तो बाकी जहाँ तक मेरी अपनी ज़ाती सजेशन भी यही है कि जो ख़ास तौर पर जो बड़ी टीमें हैं, Australia, South Africa, Pakistan, India, Sri Lanka, England वगैरह, इवन कि श्रीलंका का शुमार अब उतनी बड़ी टीमों में नहीं होता आज के दौर में, पिछले दो तीन साल में जितना पहले होता था, लेकिन स्टिल वो एक बड़ी टीम है। तो इनके लिए मैं यही कहता हूँ कि इनको ज़्यादा वनडे और टेस्ट cricket पर फोकस करना चाहिए। अगर इनके खिलाड़ी पैसा कमाना चाहते हैं, ज़ाहिर बात है हर प्लेयर को पैसा चाहिए, हर इंसान को चाहिए, किसको नहीं चाहिए, तो उसके लिए दुनिया जहान में फ्रेंचाइज क्रिकेट्स मौजूद हैं जो कि प्लेयर्स खेलते भी हैं और वहाँ से ठीक ठाक पैसा बना लेते हैं। तो फिर जब आप फ्रेंचाइज cricket खेल ही रहे हैं तो फिर अपने भी ये टी ट्वेंटी, टी ट्वेंटी क्या फ़ायदा टी ट्वेंटी, मतलब एक टीम को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेल ले इनफ, एक साल में पाँच छः टी ट्वेंटी मैचेस उसको खिला दो, बहुत हैं, बहुत ज़्यादा हैं। टीमें, बड़ी टीमें वनडे पे टेस्ट में करती हैं।
परफॉर्म करती हैं, खेलते हुए अच्छी लगती हैं। मैं बाबर आज़म का फ़ैन हूँ, कोई विराट कोहली का फ़ैन है, तो मैं बाबर आज़म को एक दिन के लिए देखना चाहता हूँ। मतलब मैं नहीं चाहता कि बाबर आज़म आए, पाँच छः गेंदें, एक दो छक्के चौके मारे, आउट हो जाए, चला जाए। नहीं सर, मैं उसको पूरे दिन के लिए देखना चाहता हूँ। मैं उसको हंड्रेड्स बनाते देखना चाहता हूँ, मैं उसको रन्स करते देखना चाहता हूँ। मैं अगर शाहीन शाह अफरीदी का फ़ैन हूँ, हारिस रऊफ़ का फ़ैन हूँ, तो मैं उनको दस ओवर कराते हुए देखना चाहता हूँ। तो तीन चार ओवर करा के बाहर जाके बैठ जाए, मैं नहीं देखना चाहता। तो बड़े प्लेयर्स, बड़ी टीमों के बड़े प्लेयर्स को फ़ैन बड़े अरसे के लिए देखना चाहते हैं, बड़ी देर के लिए देखना चाहते हैं, उनके लिए बड़े फॉर्मेट्स जो है ना वो बहुत ज़रूरी हैं। तो लेकिन the hundred भी अपने आप में एक फॉर्मेट है, एक नई चीज़ है, नया फॉर्मेट है, एक नया कॉन्सेप्ट है। तो अब हंड्रेड के सीज़न थर्ड में क्या हुआ? अच्छा, हंड्रेड में एक और आपको बात बताते चलें कि यहाँ पे आठ टीमें बनाई जाती हैं, आठ ही मर्दों की, आठ ही ख़वातीन की। तो वो मर्दों की और ख़वातीन की जो टीमें होती हैं उनको इकट्ठा बनाया जाता है, ठीक है। और फिर जब जो टूर्नामेंट का जो स्केड्यूल होता है वो भी एक जैसा ही होता है। मतलब अब आठ टीमें हैं तो आठ टीमों का मतलब ये है कि हर टीम दूसरी टीम से कम अज़ कम एक मरतबा खेलेगी, यानी हर टीम एक टीम तो खुद हो गई, बाकी सात टीमों से वो एक एक मरतबा खेलेगी। तो हर टीम ने सात मैच ये खेल लिए और आठवां मैच हर टीम को एक बोनस मैच दिया जाता है जो वो अपने क्लोजेस्ट जो रीजनल टीम है उसके साथ। ये हंड्रेड में इस तरीके से ही है कि बोनस मैच जो दिया जाएगा वो हर रीजन की जो किसी क्लोजेस्ट टीम होगी उसके साथ एक दे दिया जाएगा। तो इस तरह हर टीम आठ मैच खेलती है और उसके बाद फिर जो टॉप ऑफ द टेबल होती है, टेबल टॉपर टीम होती है, वो डायरेक्ट फाइनल में चली जाती है बगैर कुछ खेले। और जो नंबर दो और नंबर तीन की टीम होती हैं उनके दरमियान एक एलिमिनेटर या एक सेमीफाइनल के लिए रखा जाता है। और ये भी एक नया कॉन्सेप्ट है, पहले ऐसा कभी नहीं हुआ, लेकिन अब the hundred में ऐसा किया जाता है। तो मर्दों के औरतों का सेम स्केड्यूल होता है और सेम दिन मुकाबले होते हैं। मतलब कभी ऐसा होता है कि मर्दों का मुकाबला दिन में, औरतों का शाम में, या औरतों का दिन में मर्दों का शाम में, पर होता सेम डे पे है और सेम ही जो है ना टूर्नामेंट साथ एक साथ स्टार्ट होता है, एक साथ ख़त्म होता है। ये भी एक नई चीज़ है। The hundred के सीज़न थ्री को हम नेक्स्ट एपिसोड में आपके साथ डिस्कस करेंगे कि the hundred में क्या हुआ, the hundred का सीज़न क्या था, कुछ पाकिस्तानी प्लेयर्स भी इसमें गए, उनके साथ क्या हुआ, उनकी परफॉर्मेंसेस कैसे थी और इस टूर्नामेंट में क्या बजट है, क्या प्राइज़ मनी थी, क्या मामलात थे, सब कुछ डिस्कस होगा। तो तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिएगा।